हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Israfil study में। आज हम कक्षा दस गणित में सांख्यिकी के सवाल को हल करना सीखेंगे, यानी हम माध्य निकालना सीखेंगे सबसे शानदार तरीका से। इस प्रकार के क्वेश्चन मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर में पूछा जाता है, इसीलिए इसे अच्छे तरीके से समझिएगा। तो क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित बंटन का madhya gyat kare. तो यहाँ हमें वर्ग अंतराल और बारंबारता दिया है, तो इसके आधार पर हमें माध्य निकालना है। तो दोस्तों माध्य हम तीन विधि से निकालते हैं, लेकिन हम इस वीडियो में प्रत्यक्ष विधि से माध्य निकालना सीखेंगे। तो देखिए इसका हल। तो दोस्तों हम इसे यहाँ प्रत्यक्ष विधि से हल करेंगे। तो यहाँ हम चार बॉक्स बनाएंगे। इस प्रकार हम यहाँ चार बॉक्स बनाएंगे। तो पहले वाले बॉक्स में हम वर्ग अंतराल को लिखेंगे, यानी वर्ग अंतराल इस रूप में है ना, तो हम यहाँ इसे इस रूप में लिखेंगे। फिर दूसरे वाले बॉक्स में हम बारंबारता को लिखेंगे इस रूप में। तो वर्ग अंतराल है दोस्तों चालीस से पचास, फिर नेक्स्ट है पचास से साठ, फिर नेक्स्ट है साठ से सत्तर, उसके बाद सत्तर से अस्सी। ठीक है, अब लिखेंगे बारंबारता। तो बारंबारता है पंद्रह, पच्चीस, चौदह और बारह। ठीक है, अब यहाँ देखिए हमने यहाँ दो एक्स्ट्रा बॉक्स बनाया है, तो हम तीसरे बॉक्स में वर्ग चिन्ह लिखेंगे। वर्ग चिन्ह को हम x से डिनोट करते हैं, x से सूचित करते हैं, और बारंबारता को दोस्तों हम f से डिनोट करते हैं, फ्रीक्वेंसी। ठीक है, चौथा बॉक्स में हम लिखेंगे f गुने x, बारंबारता और वर्ग चिन्ह को गुना कर कर यहाँ हम लिखेंगे बॉक्स में। तो चलिए अब हम वर्ग चिन्ह निकाल लेते हैं। तो इसके लिए दोस्तों हम वर्ग अंतराल में निम्न सीमा और उच्च सीमा को जोड़ेंगे और दो से भाग देंगे। तो यहाँ चालीस और पचास है तो दोनों को जोड़ेंगे क्या होगा, चालीस प्लस पचास नब्बे, नब्बे के दो से भाग देंगे तो पैंतालीस, तो पैंतालीस लिखेंगे यहाँ वर्ग चिन्ह में। उसके बाद इसके आमने सामने है पचास और साठ, तो पचास और साठ को जोड़ेंगे तो एक सौ दस, एक सौ दस में हम फिर दो से भाग देंगे तो ये होगा पचपन, तो लिखेंगे यहाँ पचपन। उसके बाद चौदह के सामने वर्ग अंतराल है साठ और सत्तर, तो इसे जोड़ेंगे साठ और सत्तर एक सौ तीस, एक सौ तीस में हम दो से भाग देंगे तो ये होगा पैंसठ, तो लिखेंगे यहाँ हम पैंसठ। उसके बाद सत्तर और अस्सी है, इसे जोड़ेंगे तो आठ सात पंद्रह यानी एक सौ पचास, एक सौ पचास में हम दो से भाग देंगे तो ये होगा दोस्तों पचहत्तर, ठीक है। तो यहाँ देखिए हमने वर्ग चिन्ह निकाल लिया। अब हम f गुने x निकालेंगे, यानी हम बारंबारता से इस वर्ग चिन्ह में गुना करेंगे। तो पहले हम पंद्रह से पैंतालीस में गुना करेंगे, तो जब पंद्रह से पैंतालीस में गुना करेंगे तो ये होगा छः सौ पचहत्तर, ठीक है। फिर नेक्स्ट है पच्चीस और पचपन, तो गुना करेंगे ये होगा तेरह सौ पचहत्तर। उसके बाद चौदह और पैंसठ है तो गुना करेंगे ये होगा नौ सौ दस। उसके बाद बारह और पचहत्तर है, गुना करेंगे ये होगा नौ सौ, ठीक है। तो इस प्रकार हमने यहाँ f गुने x को निकाल लिया। अब हम यहाँ बारंबारता को जोड़ेंगे, यानी यहाँ लिखेंगे इसमें समेशन f, ये जो ई की तरह है इसे हम समेशन कहते हैं। समेशन का मतलब होता है योग यानी जोड़ना, तो हम बारंबारता को यहाँ जोड़ेंगे। तो जोड़ लेते हैं पाँच पाँच दस, दस चार चौदह, चौदह और दो सोलह, सोलह का छः हासिल एक, फिर ये एक दो, दो दो चार, चार एक पाँच, पाँच एक छः, यानी इसे जोड़ने पर ये होगा छियासठ। अब हम इसे भी जोड़ेंगे f गुने x को भी, तो यहाँ लिखेंगे समेशन f गुने x बराबर, इन सभी को हम जोड़ेंगे। तो दोस्तों जब हम जोड़ेंगे तो ये होगा तीन हजार आठ सौ साठ, ठीक है। अब हम आसानी से माध्य निकाल सकते हैं। यहाँ हम डायरेक्ट फार्मूला का प्रयोग करेंगे, तो लिखेंगे यहाँ हम सूत्र से माध्य बराबर, हम माध्य को इंग्लिश में सूचित करते हैं एक्स के ऊपर बार से, तो ये बराबर दोस्तों फार्मूला होता है समेशन एफ गुने एक्स बट्टा समेशन एफ। ठीक है, तो यहाँ हम मान रखेंगे। तो हमने समेशन एफ गुने एक्स का मान निकाला है जो है तीन हजार आठ सौ साठ और समेशन एफ का मान हमने निकाला है छियासठ, तो यहाँ लिखेंगे छियासठ। अब इसे हम हल करेंगे। तो दोस्तों हम इस दोनों को दो से काट सकते हैं। अड़तीस सौ साठ दो से कटेगा उन्नीस सौ तीस बार में और छियासठ कटेगा दो से तैंतीस बार में। ठीक है, अब हम यहाँ तैंतीस से उन्नीस सौ तीस में भाग देंगे, तो भाग कर कर देख लेते हैं। तैंतीस से हम उन्नीस सौ तीस में भाग देंगे तो तैंतीस का पहाड़ा जब हम छः बार पढ़ेंगे तो ये होगा एक सौ पैंसठ। अब घटा लेते हैं, तेरह में से पाँच घटाएंगे आठ, यहाँ आठ बाकी होगा, आठ में से छः घटाएंगे तो दो, एक में से गया कट गया। फिर इस जीरो को उतारेंगे तो ये होगा दो सौ अस्सी। जब हम तैंतीस का पहाड़ा आठ बार पढ़ेंगे तो ये होगा दो सौ चौंसठ, तो लिखेंगे दो सौ चौंसठ, फिर घटाएंगे दस में से चार घटाएंगे छः, सात में से छः घटाएंगे एक, दो में से दो गया जीरो, यानी कट गया। यहाँ देखिए सोलह है और यहाँ तैंतीस है, भाग नहीं लगेगा तो हम यहाँ दशमलव लगाएंगे तो यहाँ एक जीरो लगा सकते हैं। अब एक सौ साठ में लगाएंगे तैंतीस से, तो तैंतीस का पहाड़ा जब हम चार बार पढ़ेंगे तो ये होगा एक सौ बत्तीस। अब घटा लेते हैं, दस में से दो घटाएंगे आठ, पाँच में से तीन घटाएंगे दो और ये कट गया। हमने दशमलव लगा रखा है तो यहाँ एक जीरो बढ़ा सकते हैं। दो सौ अस्सी है तो अब हम फिर तैंतीस का पहाड़ा आठ बार पढ़ेंगे तो ये होगा दो सौ चौंसठ। घटाएंगे छः, सात में से छः घटाएंगे एक, दो से दो ये कट गया, यानी यहाँ अब ये संख्या क्या होगा एक सौ साठ रिपीट होता रहेगा। तो यहाँ देखिए दशमलव के बाद दो अंक आ गया है तो हम यहाँ तक भाग कर सकते हैं, यानी अब इसका आंसर होगा माध्य बराबर, हमारा आंसर होगा दोस्तों अड़सठ दशमलव चार आठ, ठीक है। तो ये है दोस्तों इसका आंसर। इस प्रकार हम प्रत्यक्ष विधि से माध्य निकालते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी। यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए।